Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Monaveer lifestyle. तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं कि सदर बाजार हम कैसे जा सकते हैं फर्स्ट टाइम और सदर बाजार में हम फर्स्ट टाइम सामान कैसे खरीदें, क्योंकि ये चीज़ें बहुत लोगों के माइंड में होती है, चलती रहती हैं। क्योंकि वो लोग क्या करते हैं, यूट्यूब वीडियोस देखते हैं सदर बाजार की और उसमें क्या बताया जाता है कि एक रुपए की नेल पेंट, एक रुपए की लिपस्टिक, ऐसी ऐसी बातें उसमें बताई जाती हैं। तो लोग बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि एक एक दो दो रुपए की चीज़ें मिल रही है तो हमें बहुत ही अच्छा मार्जिन मिल जाएगा अपनी शॉप से। लोग सोचते हैं कि तीस हजार में सारा ही सामान आ जाएगा हमारी शॉप का, ऐसे तो तो ये सब बातें उनके माइंड में आती है और वो बिना कुछ सोचे समझे सदर बाजार पहुंच जाते हैं। बट जो रियलिटी होती है, जो कहानी होती है, वो कुछ और ही होती है। बाद में उन सबको बहुत ज़्यादा पछताना पड़ता है जो इस तरह से सदर बाजार बिना कुछ सोचे समझे सीधा चले जाते हैं, तो वो बहुत ही ज़्यादा पछताते हैं बाद में। तो ऐसा पछतावा आपको ना हो, इसलिए मैं इस वीडियो को आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैं आपको जो भी चीज़ें वहाँ रियलिटी हैं वो चीज़ें बताऊंगी और जो मेरा एक्सपीरियंस है, क्योंकि मैं भी अपनी शॉप के लिए सदर बाज़ार से सामान लेती रहती हूँ, तो जो चीज़ें मुझे पता है, जो मेरा एक्सपीरियंस है, वही आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। सारी बातें मैं रियलिटी बताऊंगी, जो वहाँ की रियलिटी है वो सब शेयर करूंगी। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो दिल्ली सदर बाजार होलसेल मार्केट है वो एशिया की सबसे बड़ी होलसेल मार्केट है और वहां पर ऐसा नहीं है कि सिर्फ कॉस्मेटिक ही बिकता है, वहां पर हर टाइप की चीजें, अगर आपकी किसी भी चीज की शॉप है, टॉयज की, स्टेशनरी की, कपड़ों की, किसी भी चीज की शॉप है, तो आप वहां से बड़ी आसानी से सामान ले सकते हैं और वहां पे बहुत ही अच्छे प्राइस में अवेलेबल होता है सारा सामान। ऐसा नहीं है कि वहां सिर्फ फ्रॉड ही होता है, ऐसा नहीं है, बट अगर आप समझदारी से सामान नहीं लेते हैं तो आपका फ्रॉड हो सकता है। तो अब अब मैं आपको ये बताऊंगी कि आप सदर बाजार कैसे जाएं। सो, अगर आप दिल्ली से बिलोंग करते हैं तो सदर बाजार के बारे में आपको अच्छे से नॉलेज होगी, क्योंकि आप कभी ना कभी सदर बाजार जरूर गए होंगे। और अगर नहीं गए हैं तो मैं आपको बता दूं कि तीस हजारी जो मेट्रो स्टेशन है सदर बाजार के बिल्कुल करीब है, वहां आप जा सकते हैं मेट्रो से। और वहां पर ई रिक्शाज अवेलेबल होते हैं जो दस रुपए में आपको आसानी से सदर बाजार पहुंचा देंगे, तो आप वहां आसानी से जा सकते हैं। बट अगर आप दूर से आ रहे हो, जैसे कि पंजाब, हिमाचल, हरियाणा, यूपी, राजस्थान, आप कहीं से भी आ रहे हो तो सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए होगा ट्रेन, क्योंकि ट्रेन में बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल रहते हो आप, बहुत ज़्यादा आरामदायक रहता है, आप आराम से पहुंच जाते हो, कम समय में पहुंच जाते हो। बट अगर आप बस या कार में आते हैं तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक से आपको परेशानी हो सकती है। ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होता है दिल्ली में, बट जो सदर बाज़ार है वहाँ बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक होता है, क्योंकि क्राउड बहुत ज़्यादा होता है, अलग अलग जगह से लोग आते हैं वहाँ पर और भीड़ बहुत ज़्यादा होती है। तो वहाँ पर कार ले जाना बहुत मुश्किल रहता है अंदर तक, क्योंकि वहाँ छोटी छोटी सी गलियां हैं और कार वहां तक नहीं ले जा सकते हैं, पार्किंग में प्रॉब्लम आ सकती है। और अगर बस में आते हैं तो बस में भी आपको थकावट बहुत ज़्यादा हो सकती है ट्रैफिक की वजह से, और उसके बाद आपको बस बहुत दूर उतारती है, मेन सदर बाज़ार तक नहीं लेके जाती है, वहाँ से आपको ऑटो या ई रिक्शा ही करना होगा, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस वजह से मैं आपको कह रही हूँ कि बस और कार में आप अगर आते हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, बट अगर आपको वही ठीक लगता है तो आप उसी से आइए। बट बट सबसे कंफर्टेबली आप ट्रेन में आइए, बहुत ही अच्छा रहता है। ट्रेन में आते हैं आप न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन पर उतरते हैं या पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन पर उतरते हैं, उसके बाद आप स्टेशन से बाहर जब एग्जिट करते हैं, सामने ही आपको काफ़ी सारे रेस्टोरेंट्स, होटल्स काफ़ी सारे मिल जाएंगे। अगर आप स्टे करना चाहते हैं वहाँ स्टे भी कर सकते हैं, आराम करके फिर आप जा सकते हैं सदर बाज़ार में। या आपको अगर कुछ खाना है, भूख लगी है, आप इतनी दूर से आते हैं, भूख तो लगी जाती है, तो आप वहाँ पर रेस्टोरेंट्स में आराम से वहाँ पर खा पी के फिर जाइए सदर बाज़ार। और वहाँ पर ई रिक्शा आपको अवेलेबल होगा। ई रिक्शा आपसे सिर्फ पर पर्सन जो है दस रुपये चार्ज करेगा और सीधा आपको सदर बाज़ार मार्केट में ही उतारेगा। तो ये जो मैं आपको बता रही हूँ, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। तो मैं भी ट्रेन में ही जाती हूँ सदर बाज़ार। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ पूरा व्लॉग शेयर करूं कि मैं कैसे शॉपिंग करती हूँ, कैसे जाती हूँ, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए, मैं ज़रूर करूंगी। तो अब आप सदर बाज़ार आ जाएंगे तो आपको बहुत सी सावधानियां भी रखनी पड़ेंगी, जैसे कि अगर आप बच्चों को अपने साथ लेके आए हैं तो बच्चों का बिल्कुल ध्यान रखिए अच्छे से, क्योंकि वहाँ इतना ज़्यादा क्राउड होता है। अगर आप सामान लेने में बिजी हो जाओगे तो बच्चे इधर उधर आपके हो सकते हैं और वो खो भी सकते हैं, इतना ज़्यादा क्राउड होता है वहाँ पर। फिर आपके सामने बस पछतावे के अलावा कुछ नहीं रह जाएगा। तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि बच्चों को हो सके तो ना ही लेके आइए अपने साथ, क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ होती है और बच्चे अगर खो जाते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है आपके साथ। तो बच्चों को आप मत लेके आइए। और अपने पर्स, वॉलेट और मोबाइल फ़ोन का बहुत अच्छे से ध्यान रखिए। पीछे वाले पॉकेट में आप मत रखिए कोई भी चीज़, क्योंकि भीड़ भाड़ वाले इलाके में बहुत ज़्यादा जेब कतरे घूमते हैं, चोरी हो सकती है। बट ऐसा नहीं है कि वहाँ पर बहुत सी चोरियां होती हैं। कई लोग तो इस डर से भी सदर बाज़ार नहीं आते हैं कि उनको ये लगता है कि वहाँ पर बहुत चोरियां होती हैं, बट ऐसा नहीं है। अगर आप सावधान रहेंगे तो ऐसा कुछ नहीं होगा। तो आपको सावधान रहने की ज़रूरत है, सतर्क रहने की ज़रूरत है, आपकी कोई भी चीज़ चोरी नहीं होगी वहां पर। कि सदर बाजार मार्केट किस दिन बंद रहती है, तो सदर बाजार जो मार्केट है वो संडे वाले दिन लगभग दुकानें बंद रहती हैं, कुछ कुछ दुकानें खुली होती हैं मेन मार्केट में, बट जो पटरी मार्केट होती है वो खुली रहती है। और पटरी मार्केट है मेन रोड पे लगती है, जो सदर बाजार में मेन रोड आता है वहां पर वो लगाते हैं, छोटे छोटे स्टॉल सड़क पर लेकर बैठते हैं वो लोग, और वहां पर बड़े अच्छे दाम में चीजें मिल जाती हैं, बट आपको थोड़ा सा ध्यान से लेना पड़ता है सामान। और वहां पर क्या है, जो मेन मार्केट है वहाँ कुछ कुछ दुकानें खुली रहती हैं, कुछ कुछ बंद रहती हैं। तो अगर आप मेन दुकानों को एक्सप्लोर करना चाहते हो तो संडे वाले दिन मत आओ, बट अगर आप पटरी मार्केट से शॉपिंग करना चाहते हो तो आप संडे वाले दिन आ सकते हो। बट आप हो सके तो सुबह सुबह आइए, सुबह सुबह कम भीड़ होती है, बट दिन के टाइम ज़्यादा भीड़ हो जाती है, तो इसलिए सुबह सुबह आप आ सकते हैं अगर आप पटरी मार्केट से शॉपिंग करना चाहते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि पूरी मार्केट आप एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो संडे वाले दिन मत आइए, बाकी के किसी भी दिन आ जाइए। तो जब आप सदर बाजार जाते हैं तो आपको बहुत से वहां पर लड़के मिल जाते हैं जो अलग अलग कार्ड्स लेके घूमते हैं अलग अलग शॉप्स का। उनके बीच में कमीशन होती है, इस चीज से शॉप दुकानदार उनको कमीशन देता है, तो इसलिए वो आपको फोर्स करते हैं कि हमारी शॉप पर चलिए, हमारी शॉप से सामान लीजिए, आपको एक एक दो दो रुपए का सामान मिलेगा हमारी शॉप से। तो वो लोग आपको अपने बातों से बहुत ज्यादा फंसाने की कोशिश करते हैं और आप उनसे और आप उनके साथ जाने के लिए तैयार हो जाते हैं, बट आपके साथ वहां पर जाकर फ्रॉड हो सकता है। तो अगर आपको ऐसे लड़के दिखते हैं सदर बाजार एंटर करते ही, तो आप उनको इग्नोर करिए और सीधे चलते जाइए, आप उनके झांसे में मत आइए। आपको जहां से सही लगता है सामान आप वहां से लीजिए, बट उनके साथ बिल्कुल भी मत जाइए। सो, अब आपको क्या करना है, आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना है असली और नकली प्रोडक्ट्स में। जैसे कि जो ब्रांडेड कॉस्मेटिक्स होते हैं वो क्या है, वो उसमें कभी भी हाफ मार्जिन नहीं होता है, आपको 50% मार्जिन आपको नहीं मिलेगा ब्रांडेड कॉस्मेटिक में, उसमें 10% का मार्जिन होता है, हाफ नहीं होता है, हाफ रेट में कोई चीज नहीं मिलती है। बट सदर बाजार में ऐसे बोलते हैं ब्रांडेड कॉस्मेटिक लो आधे रेट में, ऐसे अगर कोई बोले तो आप उसको सबसे बड़ा फ्रॉड समझ लेना, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको मैं एक एग्जाम्पल बताती हूँ, जैसे कि लोटस की फेशियल किट होती है तो उस पे लोटस नहीं लिखा होगा, पैकेजिंग बिल्कुल सेम होगी, हर चीज सेम होगा, बट लोटस नहीं लिखा होगा, L O K U S locus लिखा होगा। तो इस तरह से आपको पहचान करनी है प्रोडक्ट्स की। स्पेलिंग मिस्टेक्स होती है, पैकेजिंग बिल्कुल सेम होती है, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। और आपको अगर कोई होलसेलर ये कहता है कि हमारे प्रोडक्ट्स में 10% मार्जिन है, 15% मार्जिन है, तो वो फ्रॉड नहीं कर रहा है आपके साथ, वो रियल है। बट अगर आपको कोई होलसेलर ऐसे करता है कि ब्रांडेड कॉस्मेटिक में 50% का मार्जिन है, आधे रेट में आपको सामान दे रहे हैं वो, तो वो सबसे बड़े फ्रॉड है। तो इस चीज का ध्यान रखना है आपको।
सो, अब मैं बताऊंगी कि मैं सामान कैसे खरीदती हूँ। तो मैं अलग अलग दुकानों पे जाती हूँ जहां पर भी मुझे अच्छी वैरायटी लगती है। जैसे मैं ज़्यादातर वहां से ज्वेलरी खरीदती हूँ, तो मुझे जो भी अच्छी वैरायटी लगती है जिसके पास भी, तो मैं वहीं से सामान ले लेती हूँ। मैं किसी एक एक दुकान से नहीं लेती हूँ सामान की इसी दुकान से मुझे सामान लेना है, ऐसा नहीं करती हूँ मैं। जहां भी मुझे सही लगता है अलग अलग दुकानों को देखती हूँ मैं, जहां भी मुझे वैरायटी अच्छी लगती है चीज़ों की, रेट सही लगता है, वहां से मैं सामान लेती हूँ। तो इस तरह से आप भी लीजिए सामान अपनी दुकान के लिए। अलग अलग दुकानों से अगर आप सामान लेते हैं तो आप फ्रॉड से भी बचे रहेंगे और आपको एक एक सामान का रेट भी अच्छे से याद रह सकता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इजी रह जाता है। तो आप अलग अलग दुकानों से अपनी शॉप के लिए सामान लीजिए, किसी एक दुकानदार से मत लीजिए, तो आप फ्रॉड से बचे रहेंगे और आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा शॉपिंग करना। तो ये एक टिप है, आप इसे ज़रूर फॉलो कीजिए अगर आप सामान लेने जाते हैं सदर बाजार तो। सो, जब आप सामान ले लेंगे सारा, जब आप अच्छे से आपको लगेगा कि मैंने सारा सामान ले लिया है, तो आपको अपने सामान का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। जो भी बैग्स आपने रखे हैं अपने पास वो अच्छे से आप रखिए, उनको बिल्कुल भी पीठ पर मत टांगिए। पीठ पर टांगने से क्या होता है कि वहां पर कई बार ये होता है कि किसी किसी के साथ हुआ भी है कि जिप ओपन करके पीछे बैग की और सामान निकाल लिया जाता है, क्योंकि क्या होता है कि वहां पर ज्यादातर दुकानदार ही आते हैं शॉपिंग करने के लिए, क्योंकि वो एक होलसेल मार्केट है तो दुकानदार सबसे ज्यादा आते हैं। तो वो क्या करते हैं, कई उसमें चोर भी होते हैं, तो वो चोरी इस तरह से भी करते हैं कि वो सामान की ही चोरी करते हैं। तो अपने सामान का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। अगर आपके पास पीठ पे टांगने के लिए कोई बैग है तो उसको पीठ पे मत टांगिए, उसको अपने फ्रंट में टांगिए। फ्रंट में आप हाथ डाल के ऐसे टांग सकते हैं, पीछे अपनी पीठ के पीछे मत टांगिए तो ज्यादा सेफ रहेगा और आपको भी काफी कंफर्टेबल सा लगेगा अगर आप फ्रंट में आप बैग को टांगते हैं तो। और जो हाथ में लेने वाला बैग है उसको कहीं भी अलग अलग जगह पे मत रखिए, अपने हाथ में रखिए। और अगर आप कहीं खड़े होकर शॉपिंग कर रहे हैं तो उसको अपने बिल्कुल पास रखिए, ऐसा नहीं कि दूर रखिए, क्योंकि इतनी भीड़ होती है आपको पता ही नहीं चलेगा और बैग कब गायब हो जाएगा आपको कुछ नहीं पता चलेगा। तो इस चीज का आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना है। तो ये थे मेरे कुछ टिप्स सदर बाजार में शॉपिंग करने के लिए, कैसे खरीदते हैं सदर बाजार में सामान। तो मैंने आपको सभी चीजें बताई जो मैंने खुद एक्सपीरियंस की है। तो I hope आप सभी को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को प्लीज लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब जरूर करें। और इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एवरीवन।